हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल and welcome back again to my channel. तो इस वीडियो में हम एक Excel ट्रिक के बारे में बात करने वाले हैं जिसके अंदर आप किसी भी number Pattern को date फॉर्मेट में कन्वर्ट कर सकते हैं और दूसरा जिसके थ्रू आप किसी भी date कॉलम पे फिल्टर अप्लाई कर सकते हैं। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे आप देख सकते हैं how to convert any number pattern into exact date in Excel, यानी आपको कोई भी number Pattern दिया हो आप उसको Excel में date के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने कुछ दो स्टेप्स लिखे हैं जिसके अंदर से एक तो आपका शॉर्टकट है स्टेप नंबर टू, यानी आप फिल्टर कैसे लगा सकते हैं, that is alt plus A plus E. और पहला लाइक आपको मैनुअली चेक करना पड़ेगा कि आपकी date जो है वो डी एम वाई में है या वाई एम डी में है। Okay, so moving on to my Excel sheet, मेरे पास एक कॉलम है जहाँ पे मेरे पास डेट्स प्रेजेंट है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको फिल्टर लगाना है, तो आपको डेटा वाले सेक्शन के अंदर जाके यहाँ पे आप फिल्टर देख सकते हैं, उस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको कॉलम के टॉप पे एक स्मॉल ड्रॉप डाउन मिल जाएगा। अब आप जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं जो फिल्टर मेरे को मिल रहे हैं वो date के रिस्पेक्टिव मिल रहे हैं, यानी कि सेकेंड फरवरी, इलेवेंथ मार्च, जनवरी। बट अगर मेरे को यहाँ पे फिल्टर चाहिए हो not on the basis of date but on the basis of month, कि मेरे को सिर्फ मार्च की डेट्स दिखाओ या अप्रैल की date दिखाओ उस हिसाब से, तो उसके लिए हमारे पास स्टेप नंबर टू है जो शॉर्टकट आपको मैंने बताया टेक्स्ट टू कॉलम का, alt A E. But shortcut से पहले मैं आपको डायरेक्ट तरीका बताता हूँ। आपको डेटा के अंदर जाना है और यहाँ पे आपको दिख जाएगा टेक्स्ट टू कॉलम, तो ये हो गया आपका डायरेक्ट तरीका। अगर ये नहीं करना तो इसके साथ साथ आप शॉर्टकट भी अप्लाई कर सकते हैं। क्लोज कर दीजिए इसको, ऑल्ट ए एंड ई। ये वाले ए कॉलम पे फिल्टर लगाना है, तो मैंने ए कॉलम को पहले सिलेक्ट कर लिया, then alt A E, then आपको कुछ नहीं करना, नेक्स्ट करना है, नेक्स्ट करना है, और यहाँ पे आपको date वाले रेडियो बटन पे क्लिक करके कौन से लाइक मेरे को, अ, इस फॉर्मेट में चाहिए डी एम वाई, तो मैंने ये सिलेक्ट कर लिया। फिल्टर देखेंगे तो प्रीवियसली फिल्टर्स डेट्स के बेसिस पे थे, बट अब जो हमारे पास फिल्टर है आप देख सकते हैं ईयर एंड मंथ के बेसिस पे हैं। तो मैं एक बार आपको इसका दिखा देता हूँ कि ये काम कर रहा है या नहीं। मैं सिर्फ, अ, ट्वेंटी ट्वेंटी टू का मार्च सिलेक्ट करता हूँ तो आप देख सकते हैं सिर्फ मार्च की डेट्स आ गए हैं ट्वेंटी ट्वेंटी टू की। तो like not on the basis of dates, with the help of this text to column हमारे फिल्टर लग गए on the basis of years and months. तो अब यार फिल्टर लग तो गया, बट इस फिल्टर को रिमूव करने के लिए आपने क्या करना है, सेम वही कॉलम को सिलेक्ट कर लो, डेटा टैब के अंदर आपको फिल्टर सिलेक्टेड मिलेगा, उसको डीसिलेक्ट कर दो, फिल्टर रिमूव हो जाएगा। Now moving on to trick number two, जिसके अंदर आप किसी भी date Pattern, किसी भी number Pattern को date के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पास एक शीट है, जिसके अंदर लाइक कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं one double one triple nine one two one zero. तो अगर ये आपको मैं कहूँ इसको date के फॉर्मेट में देखा जाए तो आप समझ सकते हैं कि वन ट्रिपल नाइन हमारा ईयर हो सकता है, वन टू लाइक हमारा date भी हो सकता है और हमारा मंथ भी हो सकता है। तो फॉर इंस्टेंस मैं इसको date ले लेता हूँ और वन ज़ीरो को मैं मंथ ले लेता हूँ। यानी कि आप अगर देखें तो ये पूरे कॉलम के अंदर एक number pattern है, जिसको अगर हम एक दूसरे वे में देखें तो हम उसको कह सकते हैं कि हाँ ये date फॉर्मेट में भी कन्वर्ट हो सकता है। आप यही देखें फिफ्थ रो को तो वहाँ पे ट्वेंटी वन एंड में लिखा है, तो हमको ये पता लगा कि ये वाई डी एम नहीं वाई एम डी है। तो ये कन्फ्यूजन होती रहती है लाइक अगर ये इसी Pattern में रहा तो हम इसको चेंज करते हैं। सबसे पहले इस पूरे कॉलम को सिलेक्ट कर लें, देन डेटा के अंदर टेक्स्ट टू कॉलम पे सिलेक्ट करें, next next and then this date के अंदर आपको जिस भी फॉर्मेट के अंदर इस number Pattern को चेंज करना है वो सिलेक्ट कर लें एंड फिनिश। तो अब आप आराम से देख सकते हैं कि ये date फॉर्मेट इस Pattern में था, लाइक ये number Pattern नहीं रहा, अब ये date फॉर्मेट रह गया और जो हमने अभी पीछे फिल्टर सीखा था वो भी इसके साथ ऑटोमेटिकली अप्लाई हो गया। तो यानी टेक्स्ट टू कॉलम जिसका शॉर्टकट ऑल्ट ए ही है, उससे दो फीचर हो जाते हैं। पहला तो कि आप किसी भी फिल्टर लगा सकते हैं किसी भी पर्टिकुलर ग्रुप के रिस्पेक्टिव में, लाइक ईयर या मंथ। दूसरा, आप किसी भी number Pattern को किसी भी date फॉर्मेट में कन्वर्ट कर सकते हैं with the help of this text to column. तो यही थी यार आज की दो Excel रिलेटेड tricks. अगर आपको इस वीडियो से कोई भी बेनिफिट हुआ हो या आपने कुछ नई चीज़ सीखी हो तो do like the video, subscribe to my channel for more such videos and इस वीडियो को अपने Excel रिलेटेड दोस्तों यानी जिनको बहुत ऐसे डे टू डे लाइफ में ज़रूरत पड़ती हो तो उनके साथ शेयर करो। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी। Good bye and take care.